हमारा हाट यानि दिल, प्यार, गया और सहनुभूती का प्रतीक है हाट हमारी बॉड़ी में सबसे ज़्यादा काम करने वाले और्गांज में से एक है ये लगभग वन लाग किलोमीटर लंबी ब्लड वैसल्स में से ब्लड पंप करता है ब्लड वैसल्स को अगर एंट्वेंट जोडा जाये तो रेजल्टेंट वैसल्स अर्थ को धाई बार घेड लेंगी इस पावरफुल मस्कूलर और्गन का साइज हमारी फिस्ट के बराबर होता है जेनरली हम हार्ट का सिमेट्रिक स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं जो कुछ इस तरह का दिखता है लेकिन वास्तो में हार्ट सिमेट्रिक नहीं होता इसका लेफ्ट पार्ट राइट पार्ट से ज़ादा मस्कूलर होता है लेकिन ऐसा क्यूं होता है ये हम बाद में जानेंगे हार्ट आपके चेस्ट के ठीक बीच में होता है लेकिन इसका लेफ्ट पार्ट बड़ा होने के कारण ये लेफ्ट लीनिंग होता है Human Heart के Anatomically Correct Model में Vertical Septum Left और Right Side को Separate करता है सामने से देखने पे Heart का Left Side ये होगा और Right Side ये होगा Heart के Left Side में दो पार्ट्स Right Atrium और Right Ventricles होते हैं इन दोनों पार्ट्स को Tricuspid Valve एक दूसरे से Separate करते हैं Heart के Left Side में भी Left Atrium और Left Ventricle नाम के दो पार्ट्स होते हैं जिनें Bicuspid Valve एक दूसरे से Separate करते हैं Atrium और Ventricles को Overall Chamber कहा जाता है इन Chambers में Blood ज़्यादा देर तक नहीं रुखता Heart में आने वाला Oxygenated Blood हाफ बीट से ज़्यादा देर तक यहाँ पे नहीं रुखता Deoxygenated Blood को फिर से Oxygenate करने के लिए Lungs में Pump हो जाता है Right Atrium दो बड़ी Vains से Connected होती है Body के Upper Part से आने वाले Deoxygenated Blood के लिए Superior Venakeवा होती है और Body के Lower Part से Deoxygenated Blood के लिए Inferior Venakeवा होती है Right Ventricles Pulmonary Artery के जरिये Lungs से सीधा Connected होती है इनमें Pulmonary Valve Flood Gate की तरह काम करता है आपका Left Atrium भी Pulmonary Vains के जरिये Lungs से सीधा जोड़ा होता है Left Ventricles आपकी Body की सबसे बड़ी Artery Aorta से Connected होती है जिने Aortic Valve अलग-अलग रखती है Aorta यानि महा धमनी का शेप बहुत बढ़ा होता है ये Heart के बाहर Kidneys और Bladder तक पहली रहती है Heart का Left Side Blood को Aorta में Pump करता है इसलिए ये ज्यादा Muscular होती है आपके शरीर में Oxygenated Blood Pump करने के लिए Aorta Responsible होती है Heart का Left Side बढ़ा होने के कारण Lung का Left Lube छोटा होता है क्या ये सर्प्राइजिंग नहीं है कि आपकी Body के सभी Organs का Arrangement कितना सठीक है हमारा Heart Muscles की तीन Layer से बना है अंदर की Chains और Welds पतली, Smooth और Muscular Wall Endocardium से Covered रहती है कुल मिला कि आपका Heart Muscle Thick Myocardium से बना होता है ये सब कुछ Pericardium से Covered होता है Pericardium आपके Heart के Muscular Structure को Protect करता है तो अगली बार अगर कोई दिल तूटने या पेगलने की बात करे तो उन्हें Heart के Strong Muscular Structure के बारे में बताना मत भूलिएगा Heart के 4 Chambers और कई तरह के Welds हमारी बॉडी में Blood Flow को Control और Regulate करते है क्या आपको Heart के अलग-अलग Parts याद है वीडियो रोक के Heart के Different Parts के नाम लेखिए Correct labeling कुछ इस तरह है अगर आप जानना चाहते हैं कि Heart काम कैसे करता है तो इसके लिए ये वीडियो देखें उलग-जाद तरह के लिए ये वीडियो देखें